नमस्कार मित्रों, आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Sudha dairy media में। तो आज दोस्तों आप लोग को सबसे पहला बात बता देता हूं कि वीडियो एंड तक देखिएगा और आज का वीडियो अगर किसी को पसंद नहीं आएगा तो वो सोचने वाली बात है। आज सभी को पसंद है ऐसा वीडियो बना रहा हूँ और बहुत काम का बना रहा हूँ, स्पेशल है, खास है वीडियो, आप लोग थंबनेल देखकर जान ही गए होंगे। dairy farm को स्टार्ट करने के विषय पर लेकर आया हूँ। dairy farm स्टार्ट करने के पीछे कितना मतलब कौन कौन से लोग होते हैं, किस कारण से स्टार्ट होता है dairy farm, आना क्यों चाहते हैं लोग इस लाइन में, इसका मेन मकसद क्या होता है, वो सबसे बड़ी बात है। वो चार पाँच छः सात ऐसा ऐसा विषय गिनाऊंगा कि उस कारण से परेशान होके या उस कारण सोच के dairy farm में आना है। तो सबसे पहला नंबर दोस्तों, इस बिजनेस को चालू करने वाले जो होते हैं वो सबसे पहला नंबर किसान होते हैं। किसान होते हैं, किसान के बेटे होते हैं, चाहे वो खुद किसान होते हैं, वो dairy farm शुरू करते हैं। दूसरा नंबर पर कौन आता है दोस्तों, तो दूसरा नंबर पर जो आते हैं प्राइवेट जॉब वाले होते हैं, जो प्राइवेट जॉब से परेशान रहते हैं, घर से दूर रहते हैं और उनको प्राइवेट जॉब में पैसा कुछ कम मिलता है तो वो सोचते हैं डेयरी से अच्छा कमाएंगे और गांव में रह के अपना काम करेंगे, तो dairy farm उनको सबसे पहला नंबर बिजनेस दिखता है। और अच्छा भी है बिजनेस, ये नहीं बोल रहा हूँ कि खराब है, सब बिजनेस अच्छा है। dairy farm बहुत बढ़िया बिजनेस है, क्योंकि हम dairy farm में ही सक्सेस है तो dairy farm ही अच्छा बिजनेस है। तो दूसरा नंबर के होते हैं प्राइवेट जॉब वाले। हमने भी प्राइवेट जॉब छोड़ के चालू किया था, तो दूसरे नंबर पर मैं हूँ dairy farm में। तीसरा नंबर पर दोस्तों कौन आते हैं, फौज के लोग होते हैं, जो गवर्नमेंट में नौकरी करते हैं, भले वो कोई भी लाइन, कोई भी मतलब डिपार्टमेंट से हो, आर्मी, बीएसएफ, सीआरपीएफ हो, जो भी बटालियन हो, जैसा भी हो, सरकारी जॉब, मतलब जैसे कि टीचर को छोड़ के, टीचर बहुत कम इस लाइन में मतलब घुसते हैं, टीचर तो गांव में ही ज्यादातर रहते हैं सरकारी, बाकी जो होते हैं गवर्नमेंट के जॉब में जो सरकारी लोग जो आर्मी, बीएसएफ में, सेना में होते हैं, चाहे रेलवे में होते हैं, चाहे मतलब ऐसे ऐसे मतलब बहुत सारे ऐसा मतलब डिपार्टमेंट है वहां से होते हैं। और उनको अपने लिए सबसे बड़ी चीज नहीं पड़ी होती है, वो ज्यादातर अपने बच्चों के लिए सोचते हैं, नहीं तो क्या सोचते हैं कि उनको रिटायरमेंट होने के बाद गांव में ही आना है, सबसे बड़ा चीज होता है। और फौज से परेशान होकर वो लोग डेयरी नहीं खोलते हैं, प्राइवेट वाले परेशान होकर खोलते हैं, लेकिन जो फौज में होते हैं उनकी दिल की इच्छा होती है कि जब रिटायरमेंट होकर गांव जाएंगे तो उनके पास पैसा रहता है, रिटायरमेंट का कुछ मिलता है, उनका रिटायरमेंट का पैसा भी मिलता है, कुछ कमाए भी रहते हैं, तो उसको सोचते हैं कहीं लगाऊंगा अच्छे जगह पर और अच्छे से उससे कमाऊंगा, निकालूंगा, चाहे मतलब गांव में रह के एक छोटा मोटा रोजगार दो चार लोगों को दे दूंगा, ये सोच होता है उनका। तो उस टाइप से लोग आते हैं इस लाइन में, तो डेयरी खोलते हैं। जिनको बुरा लगेगा उनसे पहले ही माफी मांग लिया हूं। आप कमेंट सबको करना है कि ये मैं जो बता रहा हूं ये टॉपिक है कि नहीं है, ये अच्छी बात है कि नहीं है, यही मतलब मेन सोच यही होता है कि इससे हटके होता है। और आप लोगों ने जो किया है वो क्या सोच के किया है, कौन से रोजगार से, कौन सा बिजनेस है, कौन सा जॉब से परेशान होके या कौन सी चीजें से किया है। तीसरा नंबर के बाद दोस्तों चौथा नंबर में आता है कि जो पैसे वाले होते हैं, जैसे कि लोगों के पास बहुत ऐसा बिजनेस है जो कोई कपड़ा लाइन में है, कोई इंडस्ट्री लाइन में है, बहुत सारा बिजनेस कंपनी हो जाता है, जो जॉब के अलावा बिजनेस ही होता है, वो डेयरी से हटके होता है बिजनेस, और उस बिजनेस में वो कमा रहे होते हैं अच्छा पैसा, या उसमें थोड़ा नुकसान चलता है या कर्जा हो जाता है, तो फिर सोचते हैं कि डेयरी खोलूंगा तो इससे मतलब तुरंत पैसा आने लगेगा, ये बिजनेस ही ऐसा है कि आज गाय खरीदे आज से पैसा आने लगेगा, तो ये सोच के लोग डेयरी खोलते हैं। ये चौथा नंबर का बिजनेस है कि जो बिजनेस में ही होकर इस बिजनेस को चालू करना चाहते हैं, उनके लिए भी बिजनेस अच्छा है। पांचवा नंबर पर दोस्तों आता है सबसे बड़ी बात, पांचवा नंबर पर जो आता है वो होता है, हमारा हुआ है उसके लिए माफी चाहूंगा आप लोग से, और वीडियो को कट करके बनाना पड़ा।
थोड़ा सा वीडियो डिस्टर्ब
तो विषय मैं जो कर रहा था बात, पांचवें नंबर की बात आई थी कि जैसे बिजनेस वाले ही बिजनेस में घुसना चाहते हैं उनके लिए था। अब आता है छठवें नंबर पर, जो इंडिया से बाहर रहते हैं या इंडिया में भी बहुत पैसे कमा लिए हैं, उनके पास पैसा है और उनको रोजगार देना है किसी को, तो उनको बिजनेस दूसरा मतलब रास्ते में बहुत खोजते हैं, बिजनेस बहुत रिसर्च करते हैं, फिर उसके बाद उनको डेयरी ही बिजनेस अच्छा दिखता है, तो उनके लिए भी ये बिजनेस हो जाता है, वो भी लोग डेयरी खोलते हैं। जिनके पास अथाह पैसा है, मतलब उनको पैसा अथाह किसी के पास नहीं होता है, मतलब कहने का विषय हमारा गलत होगा, पैसा उनके पास थोड़ा ज्यादा होता है और वो सेवा करना चाहते हैं और सेवा के रूप में इसको चलाना चाहते हैं, ऐसे ऐसे भी लोग खोलते हैं कि ताकि पैसा भी मिल जाएगा कुछ और उसके बाद रोजगार भी लोगों का दे देंगे। तो पांच ये विषय जो हमने गिनाया दोस्तों, पांच लोगों को दिखाया, इसमें सबसे पहला नंबर जो आता है वो किसान ही होते हैं, दूसरा नंबर प्राइवेट वाले होते हैं। उस प्राइवेट में भी कैटेगरी होता है, बड़े पोस्ट पर होते हैं उनको डेयरी का मतलब बहुत बड़ा सोच नहीं रहता है, लेकिन जो नॉर्मल होते हैं, जो लेबर का काम करते हैं हमारे जैसे जाके बाहर में मतलब हेल्पर जिसको बोलते हैं, प्राइवेट जॉब में भी जैसे जो बड़ा पोस्ट पर है उसको डेयरी बढ़िया नहीं लगेगा, लेकिन जो छोटे पद पर रहते हैं जैसे हेल्पर का काम करते हैं, ऑपरेटर का काम करते हैं, और सुपरवाइजर, ऑपरेटर और मैनेजर से, मालिक से बोली सुनना पड़ता है उनको, परेशान होके और डेयरी खोलना चाहते हैं, तो ऐसे ऐसे लोग होते हैं। और सबसे बड़ी बात है इस बिजनेस में दोस्तों कि हम अपने परिवार के साथ रह के, गांव में अपने रह के, अपने घर पे रह के इस बिजनेस को चलाते हैं और कुछ पैसा कमाते हैं, इससे रोजी रोटी चलाते हैं, ऐसा है। तो इसीलिए ये बिजनेस है। और बहुत लोगों का सोच है कि बहुत बढ़िया बिजनेस भी है। बहुत लोग ऐसा बोलते हैं कि सबसे पहला तो आप स्टार्ट करना चाहेंगे तो आपके घर के ही लोग मना करेंगे, आपके पिताजी दादाजी जो भी होंगे, माताजी होगी, तो सबसे पहले आपको मना करेंगे, बोलेंगे कि डेयरी में कुछ है नहीं, और ऐसा कह के आपको बिजनेस नहीं करने दिया जाएगा। लेकिन मेरा जो सोच है दोस्तों, मेरा जो सोच है, मेरा सोच ये है कि बिजनेस जो है ये ऐसा नहीं है कि खराब है, बिजनेस बढ़िया है, हम इसको कैसे मेंटेन करते हैं उस चीज पर है। तो बिजनेस जो है, कोई भी बिजनेस खराब नहीं होता है, थोड़ा सा बिजनेस जो है कच्चा है, ये चीज मानना पड़ता है, कच्चा बिजनेस है इसलिए लोग डिस्टर्ब हो जाते हैं। मैं भी हुआ था, लेकिन इस बिजनेस को करने से पहले बहुत चीज़ का ध्यान भी रखना जरूरी है। सीधा सोच के यही नहीं करना है कि आज गाय खरीद लूंगा कल से कमाने लगूंगा। इसको बहुत लंबा सोच के जब ले चलेंगे सभी बिजनेस के जैसा तो चलेगा, क्योंकि जो भी बिजनेसमैन होता है वो सभी बिजनेस के लिए तीन पूंजी लगाता है। जैसे एक पूंजी का मटेरियल लाता है, दूसरा पूंजी उसका मार्केट में रहता है, तीसरा पूंजी उसके बैंक में रहता है, तो उससे माल जब घटता है मंगाता है। तो इसमें भी वैसा ही है, अगर तीन पूंजी आपके पास है तो इस बिजनेस को बहुत बढ़िया से चला सकते हैं। जैसे हमको एक गाय का डेयरी करना है तो अपने को एक गाय का डेयरी करना है तो उसको अपने एक गाय खरीद लिए उतना ही बिजनेस नहीं है। इसमें एक गाय खरीद लिए, फिर उस गाय का पैसा अपने को एक गाय का पैसा अपने जेब में होना चाहिए और उस गाय का पैसा से जो दूध का पैसा आएगा उस पैसे को आप मार्केट में दूध को देंगे तो पैसा आने में देर भी हो सकता है, जैसे आजकल सुधा का चल रहा है, तो उस टाइप से मेंटेन करना चाहिए। विषय हट जा रहा है, लेकिन आपको इस विषय पर नहीं आया हूँ। जो विषय मैंने बताया वो विषय कैसा लगा आप जरूर बताइएगा और कमेंट जरूर कीजिएगा कि कैसा लगा वीडियो, आपको पसंद आया कि नहीं आया। आज जो जलने वाले हैं भाई जलते रहिए, आपको कोई दिक्कत नहीं। आपको जलन मेरे से अगर हो ही गया है तो अब मैं क्या कर सकता हूँ। मेरा कुछ ऐसा ऐसा भाषा है कि लोगों को बुरा लग जाता है, लेकिन जो भी चीज़ है हकीकत में लेकर आता हूँ। ये अपने आप में भरोसा रखता हूँ कि मैं सच बताता हूँ, झूठ बताने की कोशिश नहीं करता हूँ। पंजाब का मैंने वीडियो डाला, उससे मतलब कितने हजार लोगों का भला हुआ। आज मेरे पास फोन आता है, वो चीज़ मैं समझता हूँ। पंजाब का लोग बोलते हैं कि गाली देता है, भाई ऐसा होता है तो ही देना पड़ता है, बाकी किसको शौक है, किसको अपने काम से चैन है। ये जो काम आपको दिख रहा है, इस काम को करने के लिए दूसरा कोई होता तो पाँच पाँच छः छः आदमी की जरूरत पड़ती, लेकिन हम लोग दो ही तीन लोग इसको मेंटेन कर लेते हैं। सबसे बड़ी बात है, आ, खास करके दो ही आदमी मेंटेन कर लेता है इस काम को, तो सोचने वाली बात है। तो मेहनत करना पड़ेगा कमाने के लिए। और इस बिजनेस में आना चाहते हैं तो बिंदास आइए। मैंने बहुत सारा वीडियो इस बिजनेस को शुरुआत करने के लिए डाला हूँ, उसको देख लीजिएगा और नहीं समझ में आएगा तो कॉल कर लीजिएगा, बात कर लीजिएगा, फिर कीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है।
पशुधन विकास में देश की अर्थव्यवस्था में एक महत्वपूर्ण योगदान देश में
बहुत बढ़िया चीज़ है, ऐसा नहीं है कि खराब है, लेकिन सब कुछ देखते हुए चलना है।
क्षेत्रों में पशुधन की बहुलता है।
आपको कितना बजट है, कैसा है, उस हिसाब से चलिएगा और खेती के साथ इस बिजनेस को कीजिएगा तो बहुत बढ़िया रहेगा।
ऐसे क्षेत्रों में कृषि पैदावार कम होती है। पशुधन को जीविका का
बाकी आप डायरेक्ट सोचेंगे दूध से पैसा कमा लूंगा तो ऐसा नहीं है।
यहाँ बंजर और अनियमित भूमि में चारा उगाकर घास की पैदावार की जा सकती है।
खेती जब तक नहीं रहेगा यह बिजनेस चल ही नहीं पाएगा, क्योंकि मार्केट में दूध का इतना भाव है नहीं, सब जगह दो चार जगह है।
इसके साथ ही बहुवर्षीय घास लगाकर फसल के अवशेषों के प्रसंस्करण से चारा तैयार कर पशुओं का पोषण किया जाता है।
चलिए सभी को जय श्री राम, जय श्री राधे, जय गौ माता, जय गोपाल। वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर कर दीजिएगा और कहाँ से आप देख रहे हैं, आपका बिजनेस किस रूप से ये चालू हुआ है, कौन सा मकसद से चालू हुआ है, आप किस इंडस्ट्री में थे या आप फौज में थे या कहाँ थे, आप जरूर कमेंट कीजिएगा।
इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए के विकास, और अनुरक्षण के लिए भारत सरकार झांसी में भारतीय चरागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान की स्थापना की।
आप बड़े भी हो तो आपको पैर छू के प्रणाम है, छोटे हो तो दिल से सादर आमंत्रण है एकदम कि मेरे पास कभी आप आइए और मिलिए भाई से।
झांसी इस संस्थान की
मैं कैसा इंसान हूँ मेरे बारे में भी जानिए और आपके बारे में तो जानता ही हूँ कि आप अच्छे हैं तो ही हमको देख रहे हैं, नहीं तो नहीं देखते।
सभी पशु चारागाहों का।
चलिए जय श्री राम, जय श्री राधे।